हर माता पिता की चाहत होती है कि उनका बच्चा पढ़ाई में सबसे आगे रहे। इसके लिए वे कड़ी मेहनत भी करते हैं। इस कारण बच्चे परीक्षा शुरू होने से पहले खुद ही काफी तनाव में आ जाते हैं, लेकिन चिंतित रहना किसी भी समस्या का समाधान नहीं है। बच्चों को रिलैक्स रहना जरूरी है। आपको यह समझना होगा कि आपको चिंतित देखकर आपका बच्चा भी तनाव और चिंता जैसी समस्याओं से पीड़ित हो सकता है। इससे उन्हें बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि आप सबसे पहले अपनी आदतों और व्यवहार पर ध्यान दें और उनमें सकारात्मक बदलाव लाने की कोशिश करें। बच्चे आपसे ही सीखते हैं, माता पिता बच्चों के आदर्श होते हैं और बड़ों की बातें उनके कोमल मन पर गहरा प्रभाव डालती हैं। जब वे घर में परीक्षा को लेकर तनावपूर्ण माहौल देखते हैं तो उनके मन में भी नकारात्मक सोच विकसित होने लगती है। रूटीन ऑर्गेनाइज होनी चाहिए। परीक्षा के दौरान बच्चों को तनाव मुक्त रखने के लिए यह बहुत जरूरी है कि आप उनके सोने, जागने और पढ़ाई के समय को सही ढंग से व्यवस्थित करें। हर बच्चे की आदतें दूसरों से अलग होती हैं। कुछ को देर रात तक जागकर पढ़ाई करना पसंद होता है तो कुछ को सुबह जल्दी उठकर पढ़ने की आदत होती है। बच्चों के सिर पर हर पल हेलीकॉप्टर की तरह मंडराते रहने की आदत उन्हें और अधिक तनाव देती है। कुछ माता पिता इसे अपना कर्तव्य समझते हैं और अपने बच्चों की हर पल निगरानी में रहते हैं। इससे फायदे की जगह नुकसान होता है, वे पढ़ाई पर ध्यान नहीं लगा पाते। इमोशनल सपोर्ट जरूरी है। परीक्षा के दौरान बच्चे काफी संवेदनशील हो जाते हैं, इसलिए उनके साथ संतुलित व्यवहार अपनाएं। पढ़ाई के लिए अनुशासन जरूरी है, लेकिन अपने प्यार भरे व्यवहार से बच्चे को हर पल यह एहसास कराएं कि आप उसकी मदद के लिए हमेशा मौजूद हैं। परीक्षा की तैयारी में रिवीजन बहुत ही जरूरी रोल निभाता है। अगर आपका बच्चा पहले से पढ़ी हुई चीजों को रिवाइज नहीं करता है तो उन्हें प्यार से समझाएं। आप चाहे तो कोई उदाहरण भी पेश कर सकते हैं। रिवीजन करने के लिए उन्हें मोटिवेट करें, गलती सुधारने के लिए कहें। माता पिता के तौर पर बच्चों को उनकी गलतियों पर काम करने के लिए प्रोत्साहित करें। कई बार ऐसा होता है कि मुश्किल टॉपिक्स को बच्चे छोड़ देते हैं, लेकिन उन्हें उस पर काम करने के लिए बोलें। आप चाहे तो खुद से उनकी मदद कर सकते हैं।